बलात्कार, छेड़छाड़, यौन शोषण जैसी खबरों पर अभी ब्रेक नहीं लगा है। इस बार रेप एक मौलवी द्वारा किया गया है। Uttrakhand के उधम सिंह नगर के जिले में एक मौलवी ने स्कूल के बच्चियों के साथ घिनौनी हरकत की। उर्दू सिखाने के नाम पर पाँच से छह साल की मासूम बच्चियों के साथ रेप करता था। इतना ही नहीं, मौलवी बच्चियों को गंदा वीडियो भी दिखाता था। चलिए जानते हैं क्या है उधम सिंह नगर का ये पूरा मामला। मदरसे का मौलवी ऐसी घिनौनी हरकत दो महीने से लगातार बच्चियों के साथ कर रहा था। जब बच्चियों ने मौलवी से कहा कि वो इसके बारे में अपने घर वालों से शिकायत करेंगे तो मौलवी ने उन्हें खूब धमकाया और जान से मार देने की बात भी कही। लेकिन मदरसे में से एक बच्चे ने हिम्मत करके अपने घर वालों को मौलवी की इन गंदी हरकतों के बारे में बता दिया। शिकायत के बाद बच्चे के घर वालों ने रिपोर्ट दर्ज करवा दी। घटना की सूचना मिलने पर पुलिस मदरसे में पहुंची और आरोपी मौलवी को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। मलसी गांव के रुद्रपुर के पास एक हवेली है जिसमें मौलवी बच्चियों को उर्दू पढ़ाने के लिए बुलाता था। मौलवी बच्चियों को डराता था कि उसके पास जादुई शक्तियां हैं और अगर उन्होंने मौलवी की करतूत के बारे में किसी को कुछ बताया तो वो जिन की मदद से बच्चियों के माता-पिता की हत्या करवा देगा। इस मामले में पुलिस ने आरोपी को कस्टडी में ले लिया है। टीम ने सभी बिंदुओं पर ध्यान देते हुए जांच शुरू कर दी है। एस पी ने एस I T जांच गठित कर आरोपी के खिलाफ संबंधित धाराओं के तहत कार्रवाई करने के निर्देश दे दिए हैं। पीड़ित बच्चियों का भी इस मामले में बयान दर्ज किया जा चुका है। ऐसे ही खबरों के लिए जुड़े रहिए और देखते रहिए लोकमत हिंदी।